आपका मेरे चैनल एस क्रिएट आइडिया में और आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ। रिव्यू तो क्या ये कंपैरिजन वीडियो है? तो ये है मेरे पास mamaearth का uptan Face wash और ये है मेरे पास clean and clear का जो है फॉर्मिंग Face wash और ये है मेरे पास biotique का एडवांस्ड आयुर्वेदा Face wash जो है नीम वाला Face wash है जो स्पेशली पिंपल्स के लिए बनाया हुआ है। तो तीनों ही फेस वॉशेस अपने आप में बहुत अच्छे हैं। इन दोनों में से मेज़रमेंट ये कर पाना बहुत ही मुश्किल है कि कौन सा Face wash ज़्यादा अच्छा है। लेकिन मैं आपको बताऊंगी सारी चीज़ें मेज़रमेंट करके कि क्वांटिटी और प्राइस वगैरह सब कुछ आपको कौन सा पिंपल्स को ज़्यादा कम करता है, सब कुछ चीज़ें आपको मेज़रमेंट करके बताऊंगी कि कौन सा ज़्यादा अच्छा है। तो ये वाला जो है इसमें तीन चीज़ें दी हुई हैं कि ये पैराफिन और सल्फेट फ्री है और डर्मेटोलॉजी टेस्टेड है। तीनों ही फेस वॉश जो है जो डर्मेटोलॉजी टेस्टेड है और ये mamaearth ब्रांड बनाती है इसको इसको जॉनसन एंड जॉनसन और ये biotique का है। तो ये वाला इसकी बात कर लेते हैं सबसे पहले। तो ये है 80 एम एल प्रोडक्ट जो आपको मिलता है निन्यानवे रुपये में। तो काफ़ी अच्छी इसकी क्वांटिटी है अकॉर्डिंग टू प्राइस बहुत अच्छा ही है और काफ़ी लॉन्ग टाइम तक आपका चल जाता है। और ये वाला जो Face wash है क्रीम Face wash है, आप देख सकते हो ठीक इसकी क्वांटिटी है और हल्का येलो कलर इसमें ऐड किया हुआ है क्योंकि इसमें जो हल्दी और हल्दी और इसमें सैफरन डाला गया है केसर, तो दोनों ही चीज़ें इसमें डाली हुई हैं इसलिए। और इसकी फ्रेगरेंस बहुत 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 ज़्यादा अच्छी है। तो अगर आप इसकी, आपकी स्किन नॉर्मल टू ड्राई है तो आप इसको यूज़ कर सकते हो क्योंकि ड्राई स्किन वालों के लिए बहुत अच्छा है ये face wash. Cream based face wash उनके लिए बहुत अच्छे होते हैं। और अगर आपकी स्किन ऑयली है तो इन फेस आप इन दोनों ऑप्शन पर जा सकते हो। ऑयली स्किन के लिए जो है जेल फॉर्म Face wash जो होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं, आपकी स्किन को एकदम से ड्राई नहीं करते हैं। नॉर्मल आपका जो स्किन का जो पीएच होता है उसको बैलेंस करके रखते हैं जो जेल Face wash होते हैं। और पिंपल्स को भी कंट्रोल करते हैं क्योंकि आपकी स्किन को डीपली clean करते हैं ये। तो ये है clean and clear का फॉर्मिंग Face wash जो कि oil free with close pores, जो आपके क्लोज होते हैं ओपन पोर्स होते हैं उनको बंद करता है ये। और gently remove dirt oil and pimple closing germs, यह भी पिंपल्स के लिए ही वर्क करता है। जो आपकी स्किन पर पिंपल्स के जर्म्स होते हैं उनको ये हटाता है और ऑयल डर्ट वगैरह जो भी होता है आपकी स्किन से उनको निकालता है। ये हंड्रेड एम एल इसकी क्वांटिटी है जो कि आपको मिलता है एक सौ तीस रुपये में। तो काफ़ी अच्छी इसकी क्वांटिटी है। और क्वांटिटी की तीनों में से बात करूँ तो इसकी क्वांटिटी सबसे अच्छी आपको मिलती है अकॉर्डिंग टू प्राइस। इसकी एक सौ तीस रुपये में बहुत अच्छी आपको क्वांटिटी मिलती है इसकी और काफ़ी लॉन्ग टाइम तक आपका ये चल जाता है प्रोडक्ट। तीनों ही फेस वॉशेस के साथ ये होता है कि तीनों ही फेस वॉशेस का जो है आपको अमाउंट थोड़ा सा लेना है, थोड़ा सा ही अमाउंट आपका आपके फेस पर अच्छे से हो जाता है। स्पेशली ये दोनों जेल फॉर्म में होते हैं तो इनका बहुत ही कम Face wash आपको लेना होता है, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी आपकी नहीं लगती है फेस पर। बहुत लॉन्ग टाइम तक आपके दोनों ही फेस वॉशेस ये चल जाते हैं। ये थोड़ा सा ड्राई Face wash है तो इसको आपको थोड़ा सा ज़्यादा लेना होता है, लेकिन इसकी फ्रेगरेंस वगैरह की अगर बात करूँ तो ऑयली स्किन वाले हो या ड्राई स्किन वाले हो, अगर आपको उसको गर्मियों में यूज़ करना है तो गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है Face wash, बहुत ही कूलिंग इफेक्ट देता है आपकी स्किन को। कहीं से भी आप थके हुए हो, कुछ भी बाहर से अगर आप आए हो तो इससे Face wash से अगर आप अपने फेस को वॉश कर लेते हो तो आपकी स्किन एकदम से आपको रिफ्रेश लगेगा, बहुत अच्छा आपका जो है जो माइंडसेट हो जाता है और बहुत ही कूलिंग आपको इफेक्ट देगा। सारी जो है थकान वगैरह होती है वो एकदम से दूर हो जाती है। इस Face wash से वॉश करने के बाद अपने फेस को बहुत ही अच्छा आपको फील होता है। गर्मियों के लिए बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है ये, बहुत ही अच्छा Face wash है। सर्दियों में इससे स्किन थोड़ी सी ड्राई हो जाती है, ज़्यादा ड्राई जाती है। सर्दियों के लिए जो जेल फॉर्म Face wash होते हैं वो ज़्यादा अच्छे होते हैं। सर्दियों में मैं इस टाइप के Face wash ही यूज़ करती हूँ क्योंकि मेरी स्किन जो नॉर्मल टू ऑयली है और दोनों ही Face wash ये बहुत अच्छे हैं। यह भी पिंपल्स के लिए होता है। यह है बायोटिक का advanced fresh neem pimples control face wash जो कि prevent pimples for oil skin type के लिए है। सारी सभी स्किन के लिए सूटेबल होता है और स्पेशली पिंपल्स के लिए बना हुआ है ये। हंड्रेड परसेंट आयुर्वेदिक है और यह भी डर्मेटोलॉजिस्ट टेस्टेड है। तो आपकी स्किन पर ऐसा कोई भी Face wash इन तीनों में से नहीं है कि आपकी स्किन पर कोई हार्मफुल Face wash हो। और ये जो Face wash है ये आपको मिलता है एक सौ बीस रुपये में सौ एम एल। तो इसकी भी काफ़ी अच्छी क्वांटिटी आपको मिल रही है। लगभग बायोटिक के जो प्रोडक्ट होते हैं ज़्यादातर प्रोडक्ट जो होते हैं महंगे होते हैं, लेकिन ये अकॉर्डिंग टू प्राइस काफ़ी अच्छा है ये प्रोडक्ट, ये Face wash जो है, और काफ़ी बजट फ्रेंडली है। तीनों ही Face wash बहुत अच्छे हैं, लेकिन पर्सनली मुझे ये वाला Face wash सबसे, अगर आप बजट के हिसाब से देख रहे हो और पिंपल्स के जो भी सारी चीज़ें उनके हिसाब से देखते हो तो ये वाला Face wash मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि सेम वर्क होता है तीनों का। कोई भी Face wash इतना ज़्यादा, स्पेशली इन दोनों का जो वर्क है बिल्कुल ही सेम होता है, इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है दोनों में। तो उसके हिसाब से ये वाला Face wash मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि ये ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक भी चलता है और इसकी जो पैकेजिंग होती है बहुत ही अच्छी, बहुत ही ट्रैवल फ्रेंडली होती है। और इसमें सबसे अच्छी बात ये होती है कि अगर आप एक ही Face wash को यूज़ करना चाहते हो तो उसके साथ आपको इसकी दो छोटी वाली पैकेजिंग भी मिल जाती है, जो अगर आप कहीं ट्रैवल कर रहे हो तो उसकी छोटी वाली पैकेजिंग को आप आराम से कैरी कर सकते हो अपने पाउच बैग में। तो बीस रुपये की इसकी पैकेजिंग आती है, शायद पंद्रह बीस रुपये की, और इसकी साठ रुपये की भी आती है। कोई सी भी आप इसकी पैकेजिंग, हर पैकेजिंग में अवेलेबल होता है और इसकी छोटी वाली पैकेजिंग नहीं होती है। तो मुझे ये वाला Face wash सबसे ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि बग तीनों का लगभग सेम ही होता है, कोई ज़्यादा अंतर नहीं होता है। और ये वाला जो Face wash होता है, हाँ हल्का सा आपकी स्किन जो गर्मियों में टैन हो जाता है, सन टैन हो जाता है, सनबर्न हो जाता है, उससे आपकी स्किन को हल्का सा ये जो है आपको रिलीफ देता है, आपकी स्किन हल्की सी फेयर लगती है। तो इस चीज़ के लिए ये है, सच में ये वर्क करता है Face wash बहुत अच्छा है। अगर आप इसको भी आ, किसी एक Face wash को अपने अपने लॉन्ग टाइम के लिए चलाना चाहते हो, आपकी स्किन पर अगर कोई पिंपल्स वगैरह नहीं है, कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, और आप स्किन नॉर्मल फेयर के लिए और नॉर्मल एक Face wash यूज़ करना चाहते हो तो उसके लिए आप इस ऑप्शन पर जा सकते हो। बहुत अच्छा ये Face wash है। और अगर आपके पिंपल्स वगैरह है ज़्यादा और आपको पहले पिंपल्स ठीक करने हैं, फेयरनेस के लिए आपको नहीं Face wash यूज़ करना है, तो आप इन दोनों में से कोई सा भी एक Face wash यूज़ कर सकते हो। पिंपल्स के लिए दोनों ही Face wash सेम वर्क करते हैं, जो आपको अवेलेबल होता है आपके पास में वो आप यूज़ कर सकते हो। दोनों ही दोनों ही Face wash काफ़ी अच्छे हैं। और अगर आपकी स्किन नॉर्मल है, बहुत ज़्यादा पिंपल्स वगैरह नहीं है, तो आप इस Face wash पर भी जा सकते हो। तीनों में से कोई सा भी Face wash यूज़ कर सकते हो आप। ये आपकी स्किन पर डिपेंड करता है कि आपकी स्किन को कौन सा वाला Face wash ज़्यादा सूट करता है। लेकिन ज़्यादातर रेयर केस में मैंने देखा है कि जो clean and clear का Face wash होता है, इसके साथ कोई भी शिकायत नहीं आती है। ये Face wash सभी की स्किन टाइप पर सूट होता है। तो ये था मेरा तीनों का कंपैरिजन वीडियो। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।